वेल्गम दोग्तों अगर आप एक्शन कैमरा यूज़ करते हैं अगर आप गोप्रो या कोई भी किसी भी तरह का एक्शन कैमरा यूज़ करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही जबदास होने वाला है क्योंकि SSK and Sons आपके लिए लेकर आया धेर सारी एक्शन कैमरा की अशेसरी और ये अशेसरी आपको मिलने वाली है बहुत ही वाजिब दामों पर इन अशेसरी में आपको मिलेंगे border frame, knuckle mount, strap, selfie stick mount, LED light for GoPro, GoPro side door window और GoPro के cat और इसी तरह की बहुत सारी चीज़े और ये अशेसरी जो है सबी models के लिए available हैं चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले सबसे ज़्यादा भी के GoPro 567 के cover से तो ये देखिए कुछ इस तरह matte finish में आपको cover मिलेगा और ये जिस तरह आप देख रहे हैं ये rubber type की finish में आता है और साथ में इसके आता है quick pull, build quality इसका बहुत ही अच्छा है और matte finish proper rubber finish में आपको मिलेगा और इस बात की SSK insurance की guarantee है कि ये वाली quality आपको internet पे 1000 रुपे से नीच प्रांकारिय वो ले सकते हैं और order place करने के लिए हमें call करें और ये जो cover है ये gopro के model 5,6 और 7 इन तीनों model के साथ में ये काम करेगा इस cover को लगा के आप directly charging port यूज कर सकते हैं दोनों buttons आप यूज कर सकते हैं आप इस cover को लगाए लगाए इसमें सारे function सारे properly operate अपने gopro को कर पाएंगे तो दोस्तो अगला product है sling step बहुत से लोगों को gopro को handle करने में बहुत भीक्त आती है क्योंकि एक छोटा सा camera है तो उसको कैसे आप हर टाइम अपने साथ में रख सकते हैं तो ये गले में hang करने के लिए gopro के साथ में attachment दी जाती है इसको आप यहां से निकाल कर और gopro को independently use कर सकते हैं और अगर आपको गले में टांके रखना है तो इस attachment के जरीए आप गले में टांकर permanently रख सकते हैं Amazon या किसी भी website पे आप चेक करेंगे तो यह आपको 400 से कम में मिलने वाला नहीं है और दूसरा आपको बदा दू कि यह जो gopro लिखा हुआ यह उसमें screen printing के through मिलेगा यह कपड़े के अंदर ही बना हुआ है और साथ में दिया हुआ है मैटल का हुग यह मैटल का हुग का आपके साथ में रहेगा तो बहुत ही strong build quality है आप देख सकते हैं और यह आपको एसस के एंट्संट करा रहा है मात्री 500 रुपे में जी हां 500 रुपे में आप यह एसस के एंट्संट के स्टोर से ले सकते हैं तो अगला जो प्रोडक्ट है वो है गोप्रो का नकल माउंट इसका यूज किस तरह करना है आपको बदाता हूं तो माली जी यह आपका गोप्रो है तो इसके अंदर इस attachment को ऐसे fix करेंगे और यहां पर screw लगाके आप इसको handheld इस गोप्रो का नकल माउंट है ओनलाइन अगर जोई से चेक करेंगे तो यह आपको कम से कम मिलेगा 400 रुपीज का उसमें भी आपको बता दू अगर इसकी quality आप चेक करें तो यह कोई first copy second copy नहीं यह original डाई से बना हुआ है अगला product है बहुत ही बहतरीन product है अगर आप action camera sports camera कोई भी यूज करते हैं बाइक ड्राइब करते हैं तो उसके साथ में समस्या क्या आती है कि आप कभी helmet के उपर लगाते हैं तो properly वो adjust नहीं हो पाता है तो दोस्तों इसमें कुछ इस तरह से आपका camera attach होगा और attach होने के बहुत ही smooth video बनता है और इसकी अगर quality की बात करूं मैं तो यह देखिए आपको quality देखते ही पता लगता है कि यह बहुत ही बहुत ही बहुत बैटरीन flexible rubber यूज किया गया है proper grip के लिए और दूसरी बात यहां first PVC material यूज करके बनाया गया है तीसरी बात इसमें proper metal का screw hold दिया ह हुआ है proper grip के लिए यह सारी चीज़े बहुत जरूरी है अगर आप internet पर चैक करते हैं तो आपको यह flimsy से कुछ इसी तरह के similar look product मिलेंगे जो की दिखने में तो ऐसा ही लगता है पर यहां पर आपको ना तो रपड की grip मिलेगी ना ही metal की grip मिलेगी यह सारा ही flimsy चीज़े म आपको बहुत ही वाजिद दामा पर सिर्फ 400 रूपीज में आपको प्रोवाइड करा रहा है तो दोस्तों अगली एससरी है गोप्रो का side door replacement part का function क्या होता है कि गोप्रो जो भी यूज करते हैं हमें पता है कि गोप्रो में battery बहुत ही limited होती है तो उसको अगर आप extend करना चा बाहता से continuously shoot कर सकते हैं पर shoot करने में दिक्कत क्या होती है कि जो side door होता है उसमें कोई भी ऐसा port नहीं होता जिससे आप charging directly कर सकें तो यह side door replacement का काम यही है कि इसको आप original door के साथ replace करके और यहां पे charging port आपको दिया हुआ है तो इसके अंदर से आप अपना directly power bank लगा के continuously shoot कर स इसमें कोशन दिया होगा battery grip के लिए और यह जो port है आपको खाली जगह दी हुई है यह आपको दी हुई है चार्जिंग के लिए पहली बात तो यह आपको online offline कहीं पे मिलेगा ही नहीं और अगर मिल भी जाएगा तो यह कम से कम 2-3,500 रुपे का यह पार्ट आपको मिलने वा और जल्दी से जल्दी अपना order place कीजिए तो दोस्तों अगला product है GoPro 8 का border frame जी हाँ यह GoPro 8 का border frame है GoPro 8 का जो design है वो particularly 9 or 10 से तोड़ा सा slightly different है तो यह specifically GoPro 8 में use होने वाला border frame है और यह देखिए जिस तरह का इसका build quality देखिए बहुत ही जबरदस build quality आपको मिलने वाला है और secondly आपक कुछ slide door करके और आप अपना GoPro इसके अंदर डालेंगे और बहुत ही easily इसको mount कर देंगे तो online अगर्दी आपको मिलेगा तो वह बहुत ही basic सा plane और cheap quality गा product मिलेगा बट आपको यह चीज है बहुत ही solid build quality के साथ है और साथ में आपको यह सारे port मिलने वाले हैं और साथ में सब से bumper जो चीज है इसकी वो है flash mount यहां पे आप अपना flashlight hang कर सकते हैं या साथ में आप अपना mic भी attach कर सकते हैं तो उसके लिए यह बहुत ही जबरदस होने वाला है और दूसरी बात इसकी यह है कि यह ऐसे slide करके आप easily इसको fix करके और बंद कर सकते हैं अगर इस quality में आप online चे यह वाला border frame आप मंगवा सकते हैं तो अगर आपको यह वाला border frame चाहिए तो जल्दी से जल्दी नीचे दिएगे WhatsApp नंबर पर contact कीजिए और अपना order place कीजिए अगला जो product होने वाला है वो है GoPro 910 का border frame इसमें दो-दो flash mount दिये हुए हैं एक flash mount में आप mic यूज कर सकते हैं और में flash LED light के लिए यूज कर सकते हैं और power recording के लिए side में port दिये हुए हैं यह आपका होने वाला है standard जो GoPro 910 का frame है तो कुछ इस तरह का frame आपको मिलने वाला है इसका खास बात यह है कि एक तो यह आपको glossy finish में मिलेगा और दूसरी बात यह है कि आपको यह दो flash mount के साथ मिलता है तो दो flashes आप यूज कर सकते हैं या mic attachment आप यूज कर सकते हैं उसके लिए यह बैटरी रहने वाला है और इसका सबसे basic बात क्या है basic difference क्या है कि यह slide door के साथ आता है slide door करके आपको यहाँ पे GoPro fit करना है और यह lock हो जाएगा यहाँ और इसके साथ में भी यह आपको quick pull और यह screw साथ में रहेगा तो यह वाला जो border frame है आपको मिलने वाला है 4500 रुपे का तो यह जो frame है आपका यह थोड़ा different रहने वाला है उसमे slide door था और इसमें यह lock door system है तो इसको lock कैसे खोलना है इसको slide सा अंदर को करेंगे और यह इस तरह से आपका lock खुल जाएगा lock खुलने के बाद यहाँ पे camera place करेंगे और इसको properly बंद कर देंगे तो यह कुछ इस तरीके का frame आपको मिलने वाला है और इसमें भी आपको साथ में quick pull और screw attachment रहेगी तो इसमें भी आपको same way दो flash mount मिलने वाले हैं build quality में दोनों same है और jack जो है जो properly दोनों में same दिया हुआ है और same attachment आप इसमें carry कर सकते हैं इसमें sliding door है और इसके अंदर जो है वो lock system दिया हुआ है तो यह basic difference है यह आपको अगर online चेक करेंगे तो यह आपको कम से कम 1200 से 2000 रुपे तक की range में मिलने वाला है ऐसके आपके लिए यह बहुत ही सस्ते जामा में सिर्फ साड़े 600 रुपे म तो यह अगर आपको दोनों में से कोई भी बॉडर फ्रेम चाहिए तो आप properly mention कीजिएगा कि आपको slide door वाला चाहिए या lock system वाला चाहिए lock system वाला जो बॉडर फ्रेम है वो 600 रुपे का पड़ेगा और जो slide door वाला है वो 400 रुपे का पड़ेगा और दोस्तों मैं आपको ब online websites हैं वो sellers से चार्ज करती हैं कम से कम 30-40% online में sellers के expenses बहुत ज्यादा होते हैं तो इसलिए यह online में बहुत ज्यादा महिंगा मिलेगा पर अगर आप हमसे directly यहां से purchase करते हैं तो यह मात्रा आपको 4.500 रुपे में और यह जो lock वाला है यह आपको सिर्फ 6.500 रुपे में प्र आपको direct link provide कराएंगे अगला product है GoPro का lens cap तो lens cap में आपको बहुत ही जदा varieties मिलेंगी दोस्तों पर आपको बता देता हूं कि lens cap में क्या क्या difference है ताकि आप अच्छे तरीके से चेक कर सकी कि आपके लिए कौन सा बहतर है तो कुछी स्थरे का lens cap आपको market में मिलने वाला है यह ह hard lens cap तो इसका protection का काम यह है कि अगर आप luggage में या कहीं पे भी इसको GoPro को लेके जाते हैं तो यहां पे चोट लगने से lens को नुक्सान नहीं होता और इसी के साथ में एक आता है यह वाला यह lens cap क्यों special है तो उसके लिए आपको बता दू उसके लिए आपको turn करके देखना होग इसके साथ में दिया रहता है suction cup तो suction cup का क्या use है कि आप अगर इसे GoPro के उपर attach करते हैं तो यह कुछ इस तरह से लगाने के बाद हलका सा हम प्रेस करेंगे तो suction cup इसको hold कर लेगा तो यहां पर यह देखने में तो ऐसा लग रहा है कि यह lose है पर यह बिलकुल भी हटने वाला है तो इन डोनों का जो काम है वो अलग-अलग है यह हार्ड केस है और यह है सॉफ्ट केस सक्षन कप के साथ और यह आपको जो ऑन लाइन अगर आप प्राइस चेक करेंगे तो यह आपको 200-300 रूपे के बीच में मिलेगा और अगर यह सक्षन कप वाले लेंस के बात करते है तो यह आपको मिलने वाला है कम से कम 400-500 रूपे के बीच में है अगर आप अखेला कोई भी लेंस कैप लेना चाते हैं तो यह एससके एंसंस आपको प्लास्टिक वाला जो लेंस कैप है वो 100 रूपीज में प्रोवाइड कराएगा और यह दूसरा सक्षन कप वाला लेंस कै किजिए और अपना और प्लेस किजिए